Hey everyone, welcome to Foodie Bhavi channel. आज मैंने बनाया है बिना आटा, बिना मैदा और बिना बेकिंग पाउडर और सोडा के बिल्कुल आसान सी केक की रेसिपी। जन्माष्टमी यानी भगवान श्री कृष्ण का बर्थडे आने वाला है, तो आज हम बनाएंगे जन्माष्टमी स्पेशल माखन मिश्री का केक। ये केक बहुत ही इजी वे में बनकर तैयार हो जाता है और इसे आप व्रत में भी आसानी से खा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने दो लीटर दूध ले लिया है। मैंने यहाँ पर जो दूध का यूज़ किया है वो फुल फैट क्रीम मिल्क है। अब हम इस दूध को बॉईल कर लेंगे। जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधे नींबू का रस। आप देख सकते हैं इस मिल्क में एक बॉईल आ चुका है। अब मैं इसमें नींबू का रस ऐड कर दूंगी। मैंने यहाँ पर दो चम्मच पानी में नींबू के रस को अच्छे से मिक्स कर लिया था और उसको इस दूध में ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं दूध हमारा फटने लग गया है। इस स्टेज पर हमें गैस को बंद कर देना है। देख सकते हैं आप अच्छे से ये दूध से छेना अलग हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर एक मसलिन का क्लॉथ ले लिया है। इसमें मैं इस बनाए हुए छेना को ऐड कर दूँगी। छेना को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको बांध के रख दिया है लगभग आधे घंटे के लिए। मीनवाइल हम तैयार कर रहे हैं इस केक के लिए एक फ्रॉस्टिंग। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लगभग आधा कप फ्रेश मक्खन का यूज़ किया है। इस मक्खन को मैंने घर पर ही मलाई से तैयार कर लिया था। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। मैंने यहाँ पर पिसी हुई चीनी का यूज़ किया है। मैंने इसमें दो चम्मच चीनी ऐड कर दी है और आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये हमारी फ्रॉस्टिंग अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। मीनवाइल मैं इसे रख देती हूँ एक साइड में। अब मैंने यहाँ पर एक परात ले ली है। इसमें मैं ऐड कर लूँगी बनाए हुए छेना को। हमें इसे जब तक गूंदते रहना है तब तक ये बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। आप देख सकते हैं ये इजीली मैश्ड हो रहा है। लगभग तीन से चार मिनट तक हमें इसे लगातार गूंथते हुए इसी तरह से मैश करते रहना है ताकि इसमें किसी भी तरह के कोई क्रम्स ना रहें और ये बिल्कुल इजीली सॉफ्ट हो जाए। छेना हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है और इसमें मैंने ऐड किया है एक छोटा चम्मच देसी घी। इसको मैं अच्छे से फैला लूँगी और इसमें ऐड कर लूँगी अब मैश किया हुआ पनीर या फिर छेना। अब हम इसे कुक करेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर लगभग तीन से चार मिनट तक। मैंने इसमें सारे छेना को ऐड कर लिया है और इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर मैं धीरे धीरे कुक करती रहूँगी। इसे स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से प्रेस करते रहना है ताकि इसमें किसी भी तरह का कोई लम्प्स ना रहे।
जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे आप देखेंगे कि ये काफ़ी इकट्ठा होने लगा है। इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कप कंडेंस मिल्क। आप इसकी जगह पर पिसी हुई चीनी और थोड़ी सी फ्रेश मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी सेम टेस्ट आएगा। बट मैंने इसमें कंडेंस मिल्क का यूज़ किया है। अगर आप इसमें कंडेंस मिल्क का यूज़ करते हैं तो आप इसे चार से पाँच दिन तक आराम से खा सकते हैं। कंडेंस मिल्क को ऐड करने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप देख सकते हैं ये इजीली मिक्स हो रहा है और इसका टेक्सचर थोड़ा क्रम्बली लग रहा है। खाने में ये बिल्कुल कलाकंद जैसा लगेगा। अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है और ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है। अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी
और इसे एक केक टिन में सेट होने के लिए रख दूंगी। यहाँ पर मैंने एक केक टिन ले ली है, उसको मैंने पहले से ही ग्रीस कर लिया था और उसमें एक बटर पेपर को फैला लिया है। उसमें मैं बनाए हुए मिक्सचर को ऐड कर दूंगी और स्पैचुला की हेल्प से इसे अच्छे से प्रेस करते हुए इसे सेट कर दूंगी। इसके सेट हो जाने के बाद लगभग आधा घंटे के लिए हमें इसे रख देना है। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी सेट होने के लिए रख सकते हैं या फिर इसे आधा घंटा ऐसे ही रख दीजिए। आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब मैं नाइफ़ की हेल्प से इसके किनारों को रिलीज़ कर लूँगी और इसको डीमोल्ड कर लूँगी।
ये बहुत ही इजीली डिमोल्ड हो जाता है और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कैसा आया है। अब बारी आती है इसको गार्निश करने की, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक प्लेट ले ली है और उसमें मैं इस बनाए हुए केक के बेस को रख दूँगी। साथ ही मैंने यहाँ पर ले ली है वो मक्खन जो हमने पहले से ही प्रिपेयर करके रखा था। इस मक्खन की लेयर को हमें इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देना है। साथ ही मैं इसके किनारों पर भी इसे अच्छे से फैला लूँगी। आप देख सकते हैं मैंने मक्खन को अच्छे से फैला लिया है और किनारों पर भी इसे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब बारी आती है कान्हा जी के दूसरे प्रिय भोग की और वो है मिश्री। तो मैंने यहाँ पर कुछ मिश्री ली है और उसको भी इस केक के ऊपर फैला दिया है। साथ ही मैं इसे गार्निश कर रही हूँ कुछ कटे हुए मेवे के साथ। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है बादाम और पिस्ता का। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी चीज़ ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ केसर के धागे लिए हैं और उनको भी हल्का सा क्रश करते हुए मैंने इस केक के ऊपर ऐड कर दिया है। अब इस केक को थोड़ा सा सुंदर लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक मोरपंख और इसे गार्निश किया है एक बांसुरी के साथ। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी एक तुलसी का पत्ता, क्योंकि इसके बिना तो कान्हा जी किसी भी भोग को स्वीकार नहीं करेंगे। तो हमारा जन्माष्टमी स्पेशल माखन मिश्री का भोग बनकर तैयार हो चुका है। आप भी ट्राई कीजिए इस यूनिक से केक की रेसिपी को और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय श्री कृष्णा।